Hello everyone, greetings to all. So today I will discuss about term use for newborn baby. तो आज की क्लास में हम यहाँ डिस्कस करेंगे कि new born baby के जो टर्म्स हैं हम क्या क्या देखने को मिलता है। तो फर्स्ट हम देखते हैं term baby. तो term baby का मतलब होता है कि वो बेबी जो नॉर्मल मतलब नॉर्मल एज में ही थर्टी सेवन से फोर्टी एज जो नॉर्मल बर्थ का टाइम होता है, तो उसी टाइम पर अगर वो डिलीवर्ड हो जाता है या फिर बर्थ हो जाती है उसकी, तो थर्टी सेवन से टू वीक के अंदर आता है, तो उसे term baby बोलते हैं। तो जो न्यूनेटल बोन बिटवीन थर्टी सेवन से फोर्टी टू वीक के अंदर वहाँ पर बर्थ हो जाता है, मतलब नाइन मंथ तक जो बेबी बर्थ ले लेता है उसे हम बोलते हैं term baby. नेक्स्ट हम बात करते हैं preterm baby. तो preterm baby का मतलब होता है प्री मेच्योर जो बेबी होते हैं या फिर जो नाइन मंथ से पहले बर्थ ले लेते हैं या फिर थर्टी सेवन वीक से जो पहले जन्म ले लेते हैं, इस तरह के बेबी को हम बोलते हैं pre term baby. नेक्स्ट हम बात करते हैं post term baby की। तो post term baby में वो होते हैं जो neonatal born after forty two week. तो पोस्ट term baby इस तरह के बेबी कहलाते हैं जो थर्टी फोर्टी टू वीक के बाद जो बेबी डिलीवर्ड होते हैं, मतलब एक्स्ट्रा टाइम ले लेते हैं, यहाँ से नौ नाइन मंथ के बाद मतलब टेन मंथ तक यहाँ पर क्रॉस कर लेते हैं, तो इसमें पो, post term baby इसके अंतर्गत आते हैं। तो नेक्स्ट हम बात करते हैं low birth weight. Low birth weight में भी वो होते हैं जो 2.5 केजी नॉर्मल जो वेट होता है बच्चों का ढाई से तीन किलो का होता है, लेकिन low birth weight उसे बोला जाता है जो ढाई के जी के बच ढाई के जी से भी कम के बच्चे यहाँ पर बर्थ ले लेते हैं या फिर डिलीवर्ड होते हैं, तो ये बहुत ही low birth weight होता है, बहुत ही कम वेट देखने को मिलता है। नेक्स्ट हम very low birth weight में आ जाता है उन बच्चों मतलब डेढ़ किलो से भी कम जिनका जिन बच्चों का वेट होता है उसे हम very low birth weight कहते हैं। तो ये हो जाता है हमारा जो कि बहुत ही सीवियर कंडीशन देखने को मिलती है, ये माल नरिश्ड होते हैं बोल सकते हैं हम। extremely low birth weight के अंदर आता है कि birth weight less than one K G से भी जो कम वेट है बच्चों का उसे एक्सट्रीमली लो बर्थ बोलते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जैसे कि extremely low birth weight किसे कहते हैं, एक के जी के जी से कम वाले बच्चे को, और low birth weight किसे, very low birth weight किसे कहते हैं, डेढ़ किलो से कम वाले बेबी को, और जो low birth weight है ढाई किलो से कम के जो बच्चे होते हैं वो low birth. Low birth weight common है बट एक्सट्रीमली और very low birth weight बहुत ही रेयर कंडीशन में देखने को मिलता है, और इसमें बेबी कभी कभी कंसीव मतलब कभी कभी लाइव भी नहीं हो पाता है, यहाँ पर वो जीवित कभी कभी नहीं रह पाता है। तो ये हमारे कुछ टर्म्स थे जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट थे, जो पीडियाट्रिक में एग्जाम में हमेशा आते हैं। तो I hope कि सब सारी चीज़ें आपको समझ में आए होंगी। So thank you.